क्या आप जानते हैं कि creatinine हमारी बॉडी का एक केमिकल वेस्ट प्रोडक्ट है, जिसे हमारी kidney ब्लड में से फिल्टर कर यूरिन के साथ हमारे शरीर से बाहर निकाल देती है। लेकिन kidney से जुड़ी बीमारी हो जाने के बाद जब हमारी kidney सही से अपना काम नहीं कर पाती, तब creatinine का लेवल हमारे शरीर में बढ़ने लगता है, जिसका असर kidney के साथ साथ हमारी ओवरऑल हेल्थ पर भी पड़ता है। नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel पर। हमारे आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे creatinine कम करने के लिए आपको किन किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये बात तो हम सब जानते हैं कि kidney से जुड़ी ज़्यादातर बीमारियों के ठीक होने में दवा के साथ साथ खाने पीने का विशेष ध्यान दिया जाता है, क्योंकि सही खान पान से न सिर्फ creatinine को कम करने में मदद मिलती है बल्कि ओवरऑल हेल्थ kidney में भी सुधार आता है। इसलिए अगर आप kidney को हेल्दी रखने के साथ साथ creatinine से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आपको डॉक्टर द्वारा बताई गई दवाओं के साथ साथ अपनी डाइट में आंवला, अनार, साबुत अनाज और हल्दी जैसे कई फूड आइटम्स को ज़रूर शामिल करना चाहिए, क्योंकि आंवला हमारी बॉडी में मौजूद खराब खून को साफ कर हमारी kidney को डिटॉक्सिफाई करने और इम्यूनिटी को बढ़ाने के साथ साथ ब्लड शुगर और creatinine दोनों को ही नियंत्रित करने में मदद करता है। इसलिए kidney मरीजों के साथ साथ डायबिटीज़ मरीजों को भी आंवले का सेवन ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि अक्सर डायबिटीज़ मरीजों की kidney फेल हो जाती है। आंवले के अलावा आप हल्दी का सेवन भी creatinine को कम करने के लिए कर सकते हैं, क्योंकि हल्दी में करक्यूमिन, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीसेप्टिक और एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं, जिस वजह से हल्दी को आप अपने खाने में शामिल करने से creatinine के साथ साथ kidney सूजन और स्ट्रेस को कम कर सकते हैं। वहीं आयुर्वेद के अनुसार आपको creatinine को कम करने के लिए खीरा, अनार और साबुत अनाज का सेवन जरूर करना चाहिए, क्योंकि खीरे का सेवन करने से फाइबर और विभिन्न पोषक तत्व मिलते हैं। इसके साथ ही खीरा खाने से यूरिन ज़्यादा बनता है, जिससे creatinine जैसे टॉक्सिन मटेरियल को हमारी बॉडी से निकलने में मदद मिलती है। वहीं एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर अनार में पोनिकैलेगिन ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, जो कि kidney की बीमारियों से बचाने और creatinine को कम करने में मदद करता है। अनार के अलावा आप फाइबर, विटामिन और मिनरल से भरपूर साबुत अनाज का सेवन भी कर सकते हैं, क्योंकि इन अनाजों को अपनी डाइट में शामिल करने से kidney के स्वास्थ्य को बेहतर बनाया जा सकता है। साथ ही ऊर्जा बढ़ाने और creatinine को लेवल को कम करने में भी मदद मिल सकती है। वीडियो में बताई गई बातें, इलाज के तरीके, खुराक की सलाह विशेषज्ञों के अनुभव के आधार पर केवल सामान्य जानकारी के लिए है। किसी भी सलाह को अमल में लाने से पहले एक बार अपने डॉक्टर की सलाह जरूर ले लें, क्योंकि कर्मा आयुर्वेदा आपको अपने आप से नुस्खों या दवाइयों का सेवन करने की सलाह बिल्कुल नहीं देता है। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे एक नए वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।